हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं कि React JS के अंदर हम लोग nested looping कैसे कर सकते हैं। अब nested looping का मतलब क्या होता है, जब हम लोग एक लूप के अंदर एक और लूप लगा देते हैं तो उसको हम लोग nested looping कहते हैं। सबसे पहले हम लोग एरे के स्ट्रक्चर को समझेंगे जिसके साथ हम लोग nested looping कर सकते हैं, और यहाँ पे मैं आपको सिनेरियो बताऊंगा कि किस केस में, किस सिनेरियो में आपको nested looping की जरूरत पड़ सकती है। देन हम लोग बाहर वाला यानी कि outer loop बनाएंगे, फिर उसका inner loop बनाएंगे, बिकॉज दो लूप चलेंगे ना, एक बाहर एक अंदर, सो इन दोनों लूप को बना लेंगे। और ये भी देखेंगे कि हम लोग आउटर component के लिए, outer loop के लिए एक अलग से component और inner loop के लिए एक अलग से component कैसे बना सकते हैं। और लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट Interview Question भी डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारी React js 19 की प्लेलिस्ट है जो आपकी डेफिनेटली हेल्प करने वाली है React JS की जॉब में, प्रोजेक्ट में, इंटरव्यूज में। सो पूरी प्लेलिस्ट देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। हाँ गाइस, एक चीज़ और है, आज मेरा थोड़ा गला खराब है, सो मे बी आपको आवाज़ थोड़ी सही ना लगे, सो प्लीज़ कोऑपरेट करना। और अब हम लोग कोड पे चलते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक आपको एरे बना के दिखाता हूँ जिसके साथ में nested looping पॉसिबल है। सो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक ले लेता हूँ लेट से कॉलेज डेटा, कॉलेज डेटा, ठीक है। अब हमारे पास मल्टीपल कॉलेज कॉलेजेस हो सकते हैं, जैसे कि एक कॉलेज है, मैं यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ इसके लिए जिसका नाम है यहाँ पे IET अलवर, ये मेरा कॉलेज था बेसिकली, ठीक है, राइट। अब, अब इसी तरीके से एक और कॉलेज भी हो सकता है, जैसे कि मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक और कॉलेज, मे बी इसका नाम मैं यहाँ पे रख देता हूँ, कुछ भी नाम ले लेते हैं, लेट से IIT Delhi. And maybe एक हमारे पास एक और कॉलेज है जिसका मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ, लेट से name KCIET, right. Then हम लोग यहाँ पे लगा देते हैं हिसार, बिकॉज ये हिसार में कॉलेज है, ऑल राइट, ठीक है। सो अब देखो, जब भी कॉलेज है तो इनकी और भी डिटेल्स होगी, जैसे कि कॉलेज की सिटी होगी, तो सिटी यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन्ड है, बट ठीक है मैं एक अलग से भी दे देता हूँ, अलवर। देन यहाँ पे हम लोग कर देते हैं सिटी, यहाँ पे कर देते हैं दिल्ली, देन लास्ट वन यहाँ पे कर देते हैं सिटी हिसार, ठीक है। अब इनकी कोई ना कोई वेबसाइट भी होगी, ठीक है, तो मैं यहाँ पे वेबसाइट डाल देता हूँ। सो देन यहाँ पे वेबसाइट रही लेट से IET.com, ये जस्ट डमी वेबसाइट है, ऐसी कोई ये एक्चुअल वेबसाइट नहीं है, www.iet.com। और देन मैं इनको कॉपी करके यहाँ पे भी पेस्ट कर देता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करी एंड देन मैंने यहाँ पे भी पेस्ट करी, ठीक है। और यहाँ पे मैं अब इनके कॉलेज के नाम चेंज कर देता हूँ, जैसे कि IIT कर दिया मैंने और यहाँ पे KCIET कर दिया। कूल, थोड़ा इनको फॉर्मेट में कर लेते हैं। अब देखो ये चीज़ें तो हो गई, ठीक है, बट हर एक कॉलेज के अंदर स्टूडेंट भी रहे होंगे। सो यहाँ पे एक स्टूडेंट है हमारे पास, मान लो, ठीक है, स्टूडेंट नाम से एक की है, और एक स्टूडेंट तो है नहीं, एक पूरे कॉलेज के अंदर मल्टीपल स्टूडेंट हो, हो सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इनका एक एरे ले लेता हूँ, यहाँ पे इस तरीके से, यहाँ एक एरे ले लिया। अब यहाँ पे लेट से हमें स्टूडेंट्स की डिटेल्स भी ऐड करनी है, तो मैं यहाँ पे स्टूडेंट की डिटेल ऐड कर देता हूँ, जैसे कि पहला स्टूडेंट है मेरा, यहाँ पे नेम है उसका अनिल सिद्धू, ठीक है। देन अब स्टूडेंट है तो उसका नाम भी है तो उसकी एज भी होगी कुछ ना कुछ, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एज, और यहाँ मैंने एज डाल दी लेट से 29, एंड देन उसका कोई कॉन्टैक्ट नंबर भी होगा लेट से उसकी ईमेल आईडी, तो यहाँ पे मैंने डाल दी Anil at the rate test dot com, इस तरीके से, ठीक है। ये एक यूज़र हो गया। इसी तरीके से मेरे पास मल्टीपल यूज़र्स भी हो सकते हैं, तो मैं यहाँ पे तीन यूज़र ले लेता हूँ। देन मैं इसका नाम डाल देता हूँ यहाँ पे पीटर, इस डाल देता हूँ लेट से इसकी ट्वेंटी, एंड देन यहाँ पे ब्रूस, इस डाल देता हूँ ट्वेंटी फाइव, एंड ये इसकी ईमेल आईडी हो गई, ठीक है। सो और यहाँ पे <coughs> सॉरी गाइस, यहाँ पे कोमा भी लगा देते हैं। ऑलराइट, सो जैसे हमारे पास पहले कॉलेज के अंदर स्टूडेंट हैं, इसी तरीके से दूसरे कॉलेज के अंदर भी कुछ स्टूडेंट्स हो सकते हैं, तो मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। मैं नाम अभी के लिए सेम रख रहा हूँ ताकि हमारा ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। एंड तीसरे कॉलेज के अंदर भी इसी तरीके से स्टूडेंट्स हो सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो, पहला लूप तो हम लोग बाहर कॉलेज वाले डाटा के लिए लगा सकते हैं कि हमें कॉलेज का डाटा दिखाना है। देन मे भी हमें उस कॉलेज के अंदर स्टूडेंट्स का डाटा भी दिखाना हो, तो दो लूप लगेंगे यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से हम लोग nested लूप का यूज़ करेंगे, यानी कि जहाँ पे हमें एक डाटा ऐसा है कि जहाँ पे लूप लग रहा है और उसके अंदर कोई ना कोई कीज है इसके अंदर ऐसी है जिसके ऊपर एक और लूप लग सकता है, यानी कि एरे है। ऑलराइट, देन मैं एक सिंपल सा एरे लगाता हूँ, यहाँ पे एक लूप लगाता हूँ, और मैंने यहाँ पे क्या करा, कॉलेज डेटा डॉट मैप ये लगा दिया, एंड इसके अंदर हमारे पास एक लेट से कॉलेज का नाम रहेगा और यहाँ पे इसकी डिटेल्स आएंगी। तो मैं यहाँ पे एक डिव ले लेता हूँ इस तरीके से, डिव का यहाँ पे इसको क्लोज एंड ओपन कर, ओपन एंड क्लोज कर देते हैं। देन हमें आप पता है कि यहाँ पे हमें इसकी एक आईडी भी देनी होती है, ठीक है। सो कि हमने इन कॉलेज की आईडी नहीं दी, अच्छा ओके, अगर आईडी नहीं दी तो कोई बात नहीं, जो मैप है इसके अंदर सेकंड इसका इंडेक्स होता है, तो आप लोग यहाँ पे इसको इंडेक्स को एज अ की बना सकते हो, ठीक है। तो इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। देन मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक लेट से जो कॉलेज का नाम है यहाँ पे इसको एच वन टैग में दिखाता हूँ, और यहाँ पे करता हूँ नेम इस तरीके से कॉलेज डॉट नेम, ठीक है, बिकॉज कॉलेज यहाँ पे की था। और अब जैसे आप यहाँ पे आओगे तो आपको यहाँ पे चारों कॉलेज के नाम दिख रहे हैं। ऊपर तो नॉर्मल हेडिंग है, अगर मैं इस नॉर्मल हेडिंग को एक बार के लिए हटा दूँ ना, हटा देते हैं, कमेंट आउट कर देता हूँ मैं इसको, तो आप यहाँ पे देखोगे तीन तीन कॉलेज है हमारे पास, तीनों कॉलेज के हमारे पास यहाँ पे नाम आ चुके हैं। परफेक्ट। अब इसी तरीके से जैसे नाम आया ना, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे इसकी दूसरी डिटेल्स भी दिखें, जैसे कि मैं चाहता हूँ कि कॉलेज की वेबसाइट भी हो है यहाँ पे एंड सिटी है, ये दोनों भी दिखें। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक यूएल लूँगा, एक एल आई लूँगा और एल आई के अंदर एक एच थ्री टैग लूँगा और इसके अंदर यहाँ पे क्या डाल दूँगा, सिटी, ठीक है। और सिटी आगे हम लोग क्या डाल देंगे, कॉलेज, जो आ, इसका नाम है की का, एंड देन उसकी आगे वाली की कौन सी है, सिटी। सेम इसी तरीके से मैं एक और एल आई बनाऊंगा यहाँ पे और यहाँ पे डाल दूंगा वेबसाइट, और वेबसाइट के आगे मैं क्या लगा दूंगा, कॉलेज डॉट वेबसाइट। एंड अब आप देखो आपको यहाँ पे प्रॉपरली चीज़ें दिख रही है यहाँ पे, इसमें मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। <coughs> सो अब हम लोग क्या कर सकते हैं ना, चाहे तो जो ये हमारे पास एक लूप बना हुआ है इसको हम लोग इस डेटा के लिए एक अलग से component बना सकते हैं, राइट। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक अलग से component ले लेता हूँ। component का मैं यहाँ पे नाम लूँगा लेट से कॉलेज डॉट जे एस एक्स, ठीक है। यहाँ पे एक कॉन्स्ट लेता हूँ कॉलेज, एक एरो फंक्शन लेंगे, रिटर्न करेंगे यहाँ पे, और रिटर्न के अंदर मैं ये जो पूरा का पूरा डिव है ना मेरा इस तरीके से इसको उठा के रख लेता हूँ। डिव को नहीं, मैं एच वन टैग को उठा के रख लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है। एंड देन यहाँ पे आके मैं एक अलग से डिव बना लेता हूँ एंड इसमें इस चीज़ को रख दूंगा। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक्सपोर्ट करूँगा, डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट होगा कॉलेज, ठीक है, ये हो गया। देन इसके बाद क्या है, हमें यहाँ पे प्रोप्स भी चाहिए। सो प्रोप्स मैं किस नाम से पास करूँ, यहाँ पे कॉलेज नाम से पास करूँगा। अभी जो पास करूँगा उसी को मैं यहाँ पे दिखा दूंगा। सो मैं इस कॉलेज को यहाँ पे <coughs> यूज़ करता हूँ, यहाँ पे कॉलेज को, और आप देखोगे कि ऊपर कॉलेज वाला component इंपोर्ट हो चुका है, ठीक है, अपने आप हो गया। एंड यहाँ पे मैंने करा, अब मैं यहाँ पे करता हूँ कॉलेज नाम से मैंने एक प्रोप्स पास करा और इसके अंदर मैंने क्या डाल दिया, ये कॉलेज वाला जो डाटा था ये डाल दिया मैंने, ठीक है। और अब इस प्रोप्स को मैं यहाँ से इस तरीके से निकाल लेता हूँ कॉलेज, ठीक है। तो अभी आप देखोगे कोई भी फर्क नहीं है, बिल्कुल जैसे पहले था वैसे काम कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे डॉट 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 आके दिखाऊँ कि चेंज प्रॉपरली काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो चेंज भी हो चुके हैं, ठीक है, परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, बट अब मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा ना इस पर स्टाइल आ जाए, थोड़ा सा बेटर लगेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, स्टाइल, और यहाँ पे क्या करूँगा, बैकग्राउंड कलर कर लेता हूँ, ठीक है। बैकग्राउंड कलर थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, लाइट सा लेंगे, तो यहाँ पे इस तरीके से लगा देता हूँ। तो अब यहाँ पे आप देख पा रहे हो बैकग्राउंड कलर इस तरीके से आ गया। देन इसके बाद में हम लोग पैडिंग दे देते हैं, पैडिंग ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी पिक्सल आ गई, ठीक है। अब ये भी थोड़ी ठीक लग रही है, यहाँ से थोड़ा सा गैप आ गया। देन यहाँ पे बॉर्डर दे देता हूँ, बॉटम साइड का बॉर्डर दे देता हूँ, बस चारों साइड का देने की जरूरत नहीं है। बॉर्डर बॉटम, और यहाँ पे डाल देता हूँ लेट से two pixel solid, and then इसके बाद में ब्लैक कलर का कर दूंगा इसको इस तरीके से, तो आपको यहाँ पे नीचे बॉर्डर भी दिख गया। देन इसमें आप थोड़ी सी मार्जिन भी चाहे तो दे सकते हैं। <coughs> ऑलराइट, सो यहाँ पे इसका मार्जिन भी हो गया। अब नेक्स्ट चीज़ हम लोग और क्या कर सकते हैं, लेट्स से रेडियस दे देते हैं थोड़ी सी, ठीक है, border radius ten pixel and there we go, ठीक है। अब थोड़ा सा हमें ये पूरे पूरे अलग अलग component लग रहे हैं, अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट जो ये कॉलेज डेटा है ना, अगर मैं इसको यहाँ पे कंसोल करवाऊँ तो इसके अंदर स्टूडेंट का डेटा भी है यहाँ पे, ठीक है। ये कंसोल करवा के दिखाता हूँ मैं यहाँ पे आपको।
देखो, ठीक है, अब इसके अंदर कॉलेज यहाँ पे सिटी है जो यहाँ पे आ चुकी है, नेम है ये भी आ चुका है, वेबसाइट है ये भी आ चुकी है, के सी I T की, यहाँ पे देख लो आप, यहाँ पे मैच कर पाओगे। <coughs> बट यहाँ पे स्टूडेंट्स भी हैं, तो इन स्टूडेंट्स के ऊपर भी हम लोग एक लूप लगाना चाहेंगे डेफिनेटली। तो अब मैं यहाँ पे आके क्या करता हूँ, एक इस एल आई के बाद में, इस एल आई के अंदर एक एल आई और ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। एंड then इस एल आई के अंदर हम लोग क्या करेंगे, कॉलेज जो हमारे पास प्रोप्स आ रहा है डॉट मैप, इस तरीके से मैप लगा देंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Then हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक एरे ले लेते हैं और यहाँ पे हम लोग निकालेंगे आइटम, ठीक है। एंड then हम लोग इस आइटम में हम लोग क्या करेंगे, एक डिव ले लेते हैं सबसे पहले, तो वो बेटर रहेगा, ठीक है। एंड then इस डिव को बंद करके मैं यहाँ पे एक एच वन या फिर एच फोर टैग ले लेते हैं, एच फोर ठीक रहेगा, ठीक है। एंड then इसमें मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ, आइटम, या फिर आइटम की जगह पे ना कॉलेज के अंदर से स्टूडेंट निकालता हूँ मैं, स्टूडेंट निकाला मैंने, ठीक है। स्टूडेंट नाम भी प्रॉपर मैच हो रहा है, स्टूडेंट डॉट नेम ये करा। एंड then जब आप यहाँ पे आते हो तो आपको दिखता है एक एरर, सो इस एरर को पकड़ते हैं, कॉलेज डॉट मैप के ऊपर इसको इशू आ रहा है, कह रहा है कॉलेज डॉट मैप चलेगा नहीं, because मे बी एक बार के लिए कॉलेज अनडिफाइंड आ रहा हो, तो मैं यहाँ पे इसको इस तरीके से यूज़ करूँगा and not working, okay sorry, actually college dot student के ऊपर चलाना था हमने, ठीक है, माय बैड। अब ये चलना चाहिए, देखो अब ये प्रॉपरली काम कर रहा है। अब यहाँ पे आप देख, देख पा रहे हो कि तीनों के तीनों स्टूडेंट्स के नेम भी आ रहे हैं। सो, इस केस में मैं क्या करूँगा ना, यहाँ पे एक तो एच थ्री टैग लूँगा और यहाँ पे करूँगा स्टूडेंट्स, ठीक है, ये कर दिया मैंने। एंड देन यहाँ पे एच फोर टैग आ रहा है नीचे, बेटर है, ठीक है, इसके नीचे। बट इसके लिए मैं क्या करूँगा, एक अलग से यूएल ले लेता हूँ ताकि थोड़ा सा अंदर और दिखे। यूएल ये था ना, तो जो ये डिव है इसको मैं कन्वर्ट कर लेता हूँ यूएल के अंदर, यूएल एल आई, और एल आई में करूँगा नेम, एंड नेम में क्या आएगा, स्टूडेंट डॉट नेम, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देख पा रहे हो, अब इस तरीके से हमें यहाँ पे नेम्स भी दिख रहे हैं। अगर मैं इसको प्रॉपर पूरा दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा फर्स्ट component है, ऊपर वाला लूप है। अब ये हमारा सेकंड वाला लूप है, इसके अंदर सेकंड वाला लूप यहाँ पे चल रहा है स्टूडेंट्स के लिए, यहाँ पे चल रहा है। नाम वाम चेंज करना चाहो तो आप चेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं क्या चाहता हूँ कि जो ये स्टूडेंट है ना, इसके लिए एक अलग से लूप, एक अलग से component बने। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, स्टूडेंट डॉट जे एस एक्स पहले से ही है इस नाम से, ओके। सो पहले वाले को डिलीट कर देता हूँ मैं, मे बी uh, मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ पहले इस ये पार्ट बनाने से। स्टूडेंट डॉट जे एस एक्स, ठीक है। <coughs> तो मैं यहाँ पे अगेन फिर से कांस्टेंट लूँगा, यहाँ पे लिखूँगा स्टूडेंट इक्वल टू इस तरीके से रिटर्न करूँगा। देन मैं यहाँ पे लूँगा डिव देन इसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट स्टूडेंट इस तरीके से। ओके, देन हम लोग यहाँ पे स्टूडेंट निकाल लेंगे एज अ प्रोप्स, ठीक है। और जो यहाँ पे डाटा है, यहाँ पे हम लोगों ने रखा हुआ है ना इसके ऊपर मैप लगा के, तो इस पूरे के पूरे को मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ इस तरीके से डिव के अंदर, ठीक है। एंड, uh, इसको थोड़ा फॉर्मेट कर लेते हैं, देखोगे कोई भी फ़र्क नहीं है बिकॉज इसको सेव नहीं करा। जैसे मैं इसको सेव करूँगा तो आपको डेफिनेटली फ़र्क दिखेगा, स्टूडेंट्स यहाँ से भाग गए हैं। ओके, सो अब स्टूडेंट्स को यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा जो हम लोगों ने यहाँ पे करा है। तो अब मैं यहाँ पे आके लिखना शुरू करता हूँ स्टूडेंट एंड इसको बंद करा, बट यहाँ पे हम लोगों को स्टूडेंट्स पास भी तो करने पड़ेंगे जो हम लोगों ने नहीं करे हैं। तो यहाँ पे करेंगे स्टूडेंट, और स्टूडेंट में क्या पास करेंगे, कॉलेज वाले के अंदर जो स्टूडेंट वाली की थी वो। एंड अब क्या रह गया, अब एक बार के लिए इसको ओपन करते हैं and will see college not defined. Okay, so college यहाँ पे डिफाइंड नहीं है, ये वाला रहा, राइट। तो यहाँ पे हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको हम लोग हटा देंगे, हमारे पास मैप इसी पे चलेगा। And there we go, right. So यहाँ पे आप देख सकते हो परफेक्टली अभी भी काम कर रहा है, इसमें कोई भी इशू नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। हाँ, इसे थोड़ा कलर वलर करना है आप लोग कर सकते हो। सो ये nested looping होती है हमारी। अब इंटरव्यूज़ के अंदर डायरेक्टली इसका असाइनमेंट दे सकते हैं छोटा सा कि लूप में लूप कैसे करके दिखाओगे, अलग से component कैसे बना सकते हो लूप के लिए, nested लूप की जरूरत कैसे पड़ सकती है। या फिर आपसे ये बोल सकते हैं कि nested लूप का जो एक एरे होगा ना, <clears throat> nested लूप के लिए एक जो हमारा ऑब्जेक्ट बनेगा, एरे बनेगा, उसका स्ट्रक्चर बना के दिखाओ। तो आप यहाँ पे एक एरे लोगे एंड एक अलग से की लेके इसके अंदर भी एक एरे लोगे, राइट। सो नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर एक छोटा सा टास्क दूंगा मैं आपको, देन उसको हम लोग कंप्लीट भी करेंगे। सो प्लीज़ पूरी सीरीज़ को देखना आराम से बैठ के, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक दो, और ये मेरा गूगल पे और पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thanks guys.